Hey everyone, welcome back to my channel. क्या आप भी अपने जीवन में चल रही परेशानियों से छुटकारा पाना चाहते हैं? तो इस मकर संक्रांति करें कुछ विशेष महा उपाय जो आपको अपनी परेशानी से छुटकारा जरूर दिलाएंगे। तो हम इस वीडियो में जानेंगे मकर संक्रांति कब है, उस दिन आपको क्या-क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या दान करना है, क्या दान नहीं करना है, कौन से कुछ कौन सी बातों का ध्यान रखना है और कुछ ऐसे विशेष महा उपाय जानने को मिलेंगे जो आप इस मकर संक्रांति करेंगे जिससे आपको विशेष लाभ होगा। तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में जानने को मिलेंगी, तो फुल वॉच जरूर कीजिएगा। साल 2024 में जो मकर संक्रांति का त्यौहार है वो 15 जनवरी को यानी सोमवार को मनाया जाएगा। कहते हैं इस दिन सूर्य के उत्तरायण होने पर मकर संक्रांति से जुड़ी विशेष अगर उपाय आप कर लेंगे ना तो आपको साल भर धन, सुख आदि जितनी भी परेशानियां हैं उन सारी चीज़ों से छुटकारा मिल जाएगा और आपके जीवन में सुख समृद्धि की वृद्धि होगी। यानी मकर संक्रांति के दिन आप जो विशेष उपाय करेंगे उससे आपको पूरा साल लाभ मिलेगा। तो मकर संक्रांति जो है 15 जनवरी 2024 को है। मकर संक्रांति पर सूर्य मकर राशि में प्रवेश करते हैं और उत्तर दिशा की ओर गति करते हैं। मकर संक्रांति से देवताओं के दिन शुरू हो जाते हैं और इस दिन से वसंत ऋतु की भी शुरुआत हो जाती है और उत्तर भारत यानी भारत के इसे फसलों के आगमन की खुशी के रूप में मनाया जाता है। इसे अलग कई कई नाम से जाना जाता है। इसके उत्तर भारत में इसे खिचड़ी के नाम से, उत्तरायण, बहुत सारी चीज़ें, साउथ में पोंगल, इस तरह की कई चीज़ें नाम से जाना जाता है। मकर संक्रांति पर गंगा सागर में मेला लगता है। मान्यता है इस दिन गंगा स्नान से मोक्ष की प्राप्ति होती है। शास्त्रों में मकर संक्रांति के 10 उपाय बताए गए हैं जिनको करने से व्यक्ति का सोया हुआ भाग्य जाग उठेगा। तो मकर संक्रांति के दिन स्नान, दान, इन सारी चीज़ों का बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है। तो आपको इस सारी बातों को जरूर जान लेना चाहिए। तो सबसे पहले जान लेना है कि स्नान आपको उस दिन कैसे करना है। तो मकर संक्रांति के दिन स्नान का बहुत ही विशेष महत्व होता है। आपको सूर्योदय में जितना हो सके जल्दी उठना है और आपको सारी चीज़ों के बाद स्नान करना है। आपको ज़्यादा शुरुआत में बातचीत भी नहीं करनी है और आप नदी पर स्नान कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छा है, नहीं तो आप घर में गंगा जल मिलाकर जरूर कीजिएगा। मकर संक्रांति पर सूर्य शनिदेव से नाराजगी त्याग कर उनके घर गए थे। मान्यता है इस दिन जल में आपको काले तिल मिलाकर स्नान करने से शनि बेहद प्रसन्न होते हैं और साधक को बहुत सारे उससे लाभ मिलते हैं। तो इसलिए आपको मकर संक्रांति के दिन जरूर गंगा जल मिलाकर, काले तिल मिलाकर स्नान सुबह में सूर्योदय से, मतलब सूर्योदय के समय आपको जितना हो सके सुबह में जल्दी उठकर स्नान जरूर करना चाहिए।
उसके बाद आपको सूर्य को उस दिन अर्घ जरूर देना है। सूर्य देव की पूजा के लिए मकर संक्रांति का दिन बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है, क्योंकि सारी चीज़ें सूर्य से ही जुड़ी होती हैं त्यौहार, तो उस दिन सूर्य को आपको अर्घ जरूर देना चाहिए। तो उस दिन आपको सूर्यदेव को पानी में लाल चंदन, लाल फूल, काला तिल, गुड़ डालकर अर्घ दे। इसके साथ आपको मंत्र आते हैं तो वो पढ़े, परिक्रमा करें, प्रणाम करें। इस ये सारी चीज़ें आपको स्नान करने के बाद जरूर करनी है। और उसके बाद कहीं कहीं पर खिचड़ी मिलाने की भी परंपरा होती है, तो आप वो भी उसके बाद ज़रूर करें। इसके बाद ये उपाय आपको मकर संक्रांति पर आपको सुहागिन महिलाएं को हल्दी कुमकुम की रस्म निभाती। विवाहित महिलाएं अपने सुहाग की रक्षा के लिए एक दूसरे को हल्दी कुमकुम का लगाकर सुहाग सामग्री बांटती। मान्यता है इससे पति की आयु लंबी होती है और सौभाग्य में वृद्धि होती है। लेकिन आपको सुहाग की जो सामग्री है वो चौदह रखनी है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। काफ़ी जगह पे बिल्कुल ये प्रथा होती है कि यहाँ पर मकर संक्रांति के दिन या उससे लेकर पंद्रह दिन तक ये हल्दी कुमकुम का जो है ये सारी चीज़ें जो घर की सुहागन महिला है वो करती, लोग घर पे बुलाती सुहागन स्त्रियों को, उनको कुमकुम लगाकर पर सुहाग की सामग्री दी जाती है। तो इस तरीके की चीज़ आप ज़रूर करिए, बहुत ही अच्छा होता है। वैसे भी सुहाग की सामग्री देना ये बहुत ही अच्छा होता है, तो आप उस दिन ज़रूर ये उपाय करें। उसके साथ ही आपको मकर संक्रांति के बाद जो सबसे बड़ी चीज़ है स्नान के बाद वो है दान। तो आपको दान तो इस दिन ज़रूर करना है, चाहे आप जितना भी कम ज़्यादा वो अपनी क्षमता अनुसार करें, जो चीज़ का आप कर पाएँ उस चीज़ का करें, लेकिन आप उस दिन दान ज़रूर करें। काफ़ी जगह पर कुछ नहीं तो खिचड़ी वो जो मिलाई जाती है तो उस दिन खिचड़ी बनाई जाती है और लोगों को लोग बुलाकर जितना जिनको ज़रूरतमंद है उनको बुलाकर तो ये खिलाया जाता है। तो ये चीज़ और कुछ नहीं आप कर सकते तो ये चीज़ आप ज़रूर कर सकते हैं। तो उस दिन आप मकर संक्रांति के दिन दान का विशेष महत्व है। तो इस दिन तिल, कंबल, लाल कपड़ा, लाल मिठाई, मूंगफली, चावल, मूंग की दाल की खिचड़ी, गुड़ और काली उड़द की दाल का दान करने से शनि, राहु, केतु, सूर्य की शुभता मिलती है और व्यक्ति धनवान बनता है। तो आपको उस दिन दान जरूर करना। ठंड का मौसम होता है, हो सके तो आप गर्म कपड़े या फिर जैसे कि कंबल, इन चीज़ों का दान करें। ज़रूरतमंद को आप खाना खिलाएं। वहाँ पर खिचड़ी का दान होता है तो आप चावल, मूंग की दाल, गुड़, जितने भी गर्म जो मतलब तिल की मिठाइयाँ होती है, सारी चीज़ें दान करी जाती हैं। तो आप ज़रूर से दान आपको ज़रूर करना है। दान में आप ज़रूरतमंद अपने आसपास के लोगों को या जो अभी आपके द्वार पर आए उन लोगों को, जानवरों को, पक्षियों को, आप मतलब किसी भी किसी भी तरीके से आप दान कर सकते हैं अपनी क्षमता अनुसार। तो आपको उस दिन इस चीज़ को ज़रूर करना चाहिए। उस दिन साथ में इस दिन आप गाय को हरा चारा, चींटियों को शक्कर मिला आटा, मछलियों को आटे की गोलियां, पक्षियों को बाजरा खिलाना बहुत ही शुभ माना जाता है। इससे धन आगमन के रास्ते सुलभ हो जाते हैं। यानी अगर धन की आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी है तो आप इस उपाय को ज़रूर करिए। पहले भी जैसे मैंने बताया कि आप जानवरों को भी।
साथ में पशु पक्षियों सबको उनकी क्षमता अनुसार आप चीज़ें, खाने वाली चीज़ें ज़रूर इस दिन खिलाइए, बहुत ही शुभ होता है। इसके साथ ही आप मकर संक्रांति पर एक मुट्ठी काले तिल परिवार के सिर से सात बार उतारकर उत्तर दिशा में फेंक दे। मान्यता है इससे रोग दूर हो जाते हैं और कर्ज की समस्या से छुटकारा मिल जाता है। यानी आपके घर में आप या कोई और रोग से पीड़ित है, रोग नहीं समाप्त हो रहा है, तो आप मकर संक्रांति के दिन ये वाला उपाय जरूर करें। एक मुट्ठी तेल लेकर सात बार वार दे और उसे उत्तर दिशा में बाहर जाकर फेंक दे तो उसे रोग से छुटकारा मिल जाएगा। तो इस उपाय को आप मकर संक्रांति के दिन जरूर करें। अगला है मकर संक्रांति पर पितरों का तर्पण श्राद्ध कर्म करने से पूर्व साल भर प्रसन्न रहते हैं और परिवार में वंश वृद्धि होती है, वैवाहिक जीवन जो है वो खुशमय रहता है और बरकत यानी घर में सुख समृद्धि और धन की वृद्धि होती है। तो उस दिन आपको अपने पितरों का तर्पण, उनके लिए आप कुछ नहीं तो आप अपने मन में आप उनके लिए प्रणाम जो भी है उतना तो आप कर ही सकते हैं। तो इन सब चीज़ों का आपको उस दिन ध्यान रखना चाहिए। उसके साथ ही मकर संक्रांति पर घी का सेवन और दान करने से यश और भौतिक दोनों सुख सुविधाओं की प्राप्ति होती है। आपने देखा होगा कि जैसे जब खिचड़ी खाई जाती है तो उस दिन घी का इस्तेमाल ज़रूर होता है, तो आप घी का खुद भी उस दिन ज़रूर खाने में अपने इस्तेमाल ज़रूर कीजिए और साथ में हो सके अगर तो आप घी का दान ज़रूर करें, चाहे वो मात्रा जितनी भी कम हो आप एक, लेकिन आप दान ज़रूर करें। इसके साथ ही मकर संक्रांति पर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको आप उस दिन घर पर खरीद कर लाएंगे तो बहुत ही शुभ माना जाता है। जैसे कि मकर संक्रांति पर तुलसी, तांबा, सुहाग की सामग्री, तिल, झाड़ू खरीदना बहुत ही शुभ माना जाता है और इससे तरक्की होती है और आपके व्यापार यानी सुख समृद्धि धन में विस्तार होता है उनका। तो ये सारी चीज़ें आप उस दिन मकर संक्रांति के दिन आप अपने घर में ला सकते हैं। तो ये सारे उपाय आपने जान लिए, उसके बाद आप इनको अपना सकते हैं। इसके साथ ही आपको आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है कि आपको उस दिन क्या-क्या नहीं करना है।
इसके साथ ही शाम को अपने घर में आप चौदह दीपों का दीपदान भी कर सकते हैं। आपको उस दिन तामसिक भोजन नहीं करना है, अपशब्द यानी किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, किसी का अपमान नहीं करना है। अगर आप उस दिन आपके दरवाजे पर आए तो आप कुछ ना कुछ तो आप ज़रूर उसको दीजिए, खाली हाथ नहीं लौटाइएगा जो उस दिन आपके दरवाजे पर आए। मतलब किसी तरह की आप गलत व्यवहार, गलत विचार या नकारात्मक किसी भी तरह की कोई आपको बात या आदत उस दिन नहीं करनी चाहिए और कोशिश करें कि आप उस आदत को हमेशा बनाकर रखें। तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है और सबसे ज़्यादा उस दिन आपको स्नान, सूर्य को अर्घ देना, दान, ज़रूरतमंद को खाना खिलाना, इन सारी बातों को आपको ज़रूर मकर संक्रांति के दिन करना चाहिए। I hope आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।